Well so good morning, good afternoon, good evening to all of you. कैसे हो दोस्तों आप सभी लोग? आई होप आप बहुत अच्छे होंगे और मैं भी बहुत अच्छा हूँ। दोस्तों आ, आप सभी को पता है अभी रिज़ल्ट लगा, इसमें यहाँ पे कुछ स्टूडेंट्स फॉर्चुनेट रहे, उनका रिज़ल्ट यहाँ पे पॉजिटिव आया। फर्स्ट ऑफ ऑल आप सभी को बहुत बहुत बधाई। और कुछ स्टूडेंट अनफॉर्चुनेट रहे, तो जो स्टूडेंट्स अनफॉर्चुनेट रहे हैं मैं उनको इतना ही कहना चाहूँगा कि यहाँ पे कुछ कमियाँ हमारे स्टडीज़ में, हमारे प्रोसेस में रही हैं। जितना जल्दी आप ये जानोगे कि आप नहीं हारे, आपके प्रोसेस में, आपके स्टडीज़ में कुछ कमियाँ रही है, वो आप जितने जल्दी आइडेंटिफाई करोगे उतना आपके लिए बड़ा हेल्पफुल होगा और फिर से आप अपने पढ़ाई में जुट जाओ। प्रोसेस में जो भी आपके वीक पॉइंट रहे हैं, जो भी टॉपिक्स आपके वीक रहे हैं, आपकी राइटिंग प्रैक्टिस आपकी इस बार कम हुई है, तो उसके लिए इस बार अच्छे से ध्यान दो, रिवीजन पे ध्यान दो। कुछ इंपॉर्टेंट एरिया जिस पे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं या आपको कंफ्यूज कंफ्यूजन होता है उस पर ध्यान दो। पर मैं इतना ही कहना चाहूँगा कि आप अगर निगेटिव में न जाते हुए जितना ज़्यादा आप ये आइडेंटिफाई करोगे कि हाँ कुछ गलतियाँ हुई है और उस गलतियों को सुधारना मेरा काम है, यही तो लाइफ है, तो उतना जल्दी आप पॉजिटिव मोड में आओगे और फिर से हमें फिर से अपने स्टडीज़ में लग जाओगे। और मैं कहता हूँ कि फिर से हमें अच्छे से पढ़ना है, पूरा हंड्रेड परसेंट देना है और आने वाले एग्जाम को क्रैक करना है। चलिए, आप जिस बात का वेट कर रहे हैं अमेंडमेंट्स का, सर नवंबर 24 एग्जाम के लिए या दिसंबर के लिए those are going to appear in C M S C S, तो यहाँ पे अमेंडमेंट्स क्या हुई है फॉर CA final level. कोई स्टूडेंट इंटर लेवल पे अगर मुझे सुन रहा होगा तो मैं अभी बता देता हूँ, जिसका वीडियो सेपरेट आएगा, इंटर लेवल पे एक भी अमेंडमेंट्स नहीं है। जहाँ तक फाइनल लेवल की बात की जाए तो फाइनल लेवल के लिए भी यही कहूँगा कि कोई अमेंडमेंट्स नहीं है। आपकी जो स्टैट्यूटरी अपडेट्स दी है उसमें कुछ प्रोसीजर में दो तीन जगह अमेंडमेंट्स हुई है, वो भी टॉपिक कौन से, रजिस्ट्रेशन, मिसलेनियस और फॉरेन ट्रेड पॉलिसी, जो स्टैट्यूटरी अपडेट्स में दिया एज कंपेयर टू जो आपका मई 24 अटेम्प्ट और या जून 24 अटेम्प्ट था उसके हिसाब से अगर हम कंपेयर करें तो वो सारी अमेंडमेंट्स में यहाँ अभी जस्ट हमें मुश्किल से यहाँ पे 20 टू 30 मिनट्स लगेंगे और वो सारी अमेंडमेंट्स मैं कवर कर लूँगा। तो ये जो मैं अमेंडमेंट्स कर रहा हूँ, कवर कर रहा हूँ बेटा, ये एडिशनल अमेंडमेंट्स है, यानी यहाँ पे ये एडिशनल अमेंडमेंट्स है, यानी आपने अगर मई 24 के अमेंडमेंट्स देख लिए तो बस आपको ये एडिशनल अमेंडमेंट करना है। हाँ, अगर आपको मई 24 वाली अमेंडमेंट्स रिवाइज करना है तो डिस्क्रिप्शन में मैंने यूट्यूब लिंक साथ साथ में उसके नोट्स का भी लिंक का मैंने यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में दिया है और इसके भी नोट्स की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी है, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो। तो दोस्तों इवन दो नवंबर 24 के लिए स्टैट्यूटरी अपडेट्स आया होगा, पर स्टैट्यूटरी अपडेट्स में 99% अमेंडमेंट्स वही है जो मई 24 के लिए थी, ठीक है। तो चलिए, जो भी दो तीन क्लॉज में अमेंडमेंट्स हुई है वह मैं फटाफट वो ले लेता हूँ और फिर हमारे डिस्कशन को हम आगे कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। तो चलिए, अमेंडमेंट्स जो है मेनली रजिस्ट्रेशन छोटी सी अमेंडमेंट है, मिसलेनियस प्रोविजन में एक छोटी सी अमेंडमेंट्स है, और फॉरेन ट्रेड पॉलिसी में कुछ दो तीन अच्छे अमेंडमेंट्स है जो आपको पढ़ के जाना है, तो वो यहाँ मैं कवर करने वाला हूँ। ठीक है, चलो आते हैं रजिस्ट्रेशन में। ये अमेंडमेंट मई 24 को भी अप्लीकेबल थी और अभी भी ये अप्लीकेबल है। मुझे लगता है कि इस बार इस पर क्वेश्चन आ सकता है। तो ये जो है risk based biometric Aadhaar authentication of registration applicants, मतलब आप सभी को पता है कि आधार ऑथेंटिकेशन जो है वो सबको कंपलसरी, जो फ्रेश रजिस्ट्रेशन ले रहे हैं कंपलसरी नहीं ऑप्शनल है, नहीं तो फिर आपका फिजिकल वेरिफिकेशन होता है। लेकिन अब कुछ स्टेट में उन्होंने बायोमेट्रिक आधार ऑथेंटिकेशन शुरू कर दिया, बायोमेट्रिक विद फोटोग्राफ्स। मतलब आपको याद है अगर जब आपने आधार निकाला होगा तो आपके फिंगरप्रिंट्स लिए जा रहे हैं, फोटोग्राफ्स लिया जा रहा है, ओके, या फिर आपने फॉरेन ट्रैवल किया होगा तो इमिग्रेशन के वक्त फिंगरप्रिंट्स लिए जा रहे हैं। तो इस तरह से बायोमेट्रिक आधार ऑथेंटिकेशन अभी उन्होंने कुछ पायलट प्रोजेक्ट चालू किया। सबसे पहले ये प्रोजेक्ट गुजरात में चालू किया, नाउ दिस एक्सटेंडेड टू, हाँ आपको ये इंपॉर्टेंट है कि now extended to Puducherry and Andhra Pradesh. Okay, so पहले गुजरात में था और पुडुचेरी और आंध्र प्रदेश में एक्सटेंड किया गया। और ये जो है हाई रिस्क अप्लीकेंट, जहां उनको लगता है कि भाई ये अप्लीकेंट से रिलेटेड रिस्क ज़्यादा है, तो उनका आधार ऑथेंटिकेशन यानी किसी के आईटीसी ज़्यादा हो गए या आउटपुट टैक्स ज़्यादा हो गए, क्योंकि आईटीसी के बहुत ज़्यादा स्कैम हुए हैं, तो उनको ध्यान में रखते हुए या रिस्क पैरामीटर को ध्यान में रखते हुए वो यहाँ कुछ पायलट प्रोजेक्ट चला रहे हैं। ठीक है, while taking GST registration. No doubt ये बायोमेट्रिक आधार ऑथेंटिकेशन इंडिविजुअल होगा तो उसको खुद को करना पड़ेगा, और non individual like HUF company वगैरह होगी तो वो सिचुएशन में okay authentication of relevant individual. आपने रजिस्ट्रेशन चैप्टर पढ़ा होगा तो आधार ऑथेंटिकेशन में मैंने दिया है कि जैसे एचयूएफ होगा तो करता है, कंपनी होगा तो होल टाइम डायरेक्टर है, मैनेजिंग डायरेक्टर है, ओके, तो उन लोगों को यहाँ पे ये बायोमेट्रिक आधार ऑथेंटिकेशन करना पड़ेगा और ये सारे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स REG 01 में फाइल करने पड़ेंगे along with photographs. Okay, application deem to be complete only after authentication process. आपका रजिस्ट्रेशन एप्लीकेशन तभी कंप्लीट माना जाएगा जब आपका ओके, सारी Aadhaar biometric based Aadhaar authentication हो जाता है। Okay, issued post completion biometric based authentication. In short आपको क्या याद रखना है एग्जाम के लिए, तो आपको ये याद रखना है कि पुडुचेरी और आंध्र प्रदेश में अब ये एक्सटेंड कर दिया गया pilot project on the basis of risk analysis कि किसका ज़्यादा रिस्क होगा वो केस में आधार ऑथेंटिकेशन करवा लो। चलिए, ये लास्ट अटेम्प्ट में भी अप्लीकेबल था, अभी भी अप्लीकेबल था, तो ये कोई खास अमेंडमेंट्स नहीं है। उसके बाद में बात करते हैं मिसलेनियस प्रोविजन में सेक्शन 158 से रिलेटेड बहुत छोटी सी अमेंडमेंट हुई है, मुझे ये लगता है कि एग्जाम में वो आएगा, तभी हम पढ़ लेते हैं, आ गया तो भाई साहब मार्क्स क्यों छोड़े। तो यहाँ पे बात सेक्शन 158 अगर आपको याद होगा तो सेक्शन 158 में okay it provide consent based sharing of information with notified system furnished by taxable person. अभी क्या है कि बहुत सारे आपके बायर्स होते हैं, वेंडर्स होते हैं, और वो आपकी इंफॉर्मेशन चेक करते हैं कि आप आपका क्रेडिट वर्दीनेस चेक करते हैं कि आप जो है प्रॉपरली रिटर्न फाइल कर रहे हो नहीं कर रहे हो, सारा डेटा पोर्टल पे दे रहे हो नहीं दे रहे हो, ज़रूरत पड़ती है। सो, जो ऐसे अप्लीकेंट्स है जीएसटी के, जो टैक्स पेयर है, जो अपना डेटा शेयर करना चाहते हैं सो दैट उनका बिजनेस बढ़े, तो ऐसे केस में गवर्नमेंट ने दो सिस्टम बनाया है। पहले था अमाउंट एग्रीगेटर और अब उन्होंने नया एक सिस्टम ऐड किया, ये एक छोटी सी अमेंडमेंट है, public tech platform for frictionless system. ये दो सिस्टम उन्होंने बनाया जहां इंफॉर्मेशन आपकी शेयर की जाएगी और आपकी इंफॉर्मेशन जो है आपके वेंडर, ओके, जीएसटी से रिलेटेड आपकी रेगुलरिटी कितनी है, ओके, क्योंकि बहुत सारे आईटीसी जो है आप कंटिन्यूस रिटर्न फाइल कर रहे हो कि आपका सप्लायर कैसा है क्या है, वो बायर को कैसे पता चलेगा, तो ये सिस्टम के बेस पर पता ओके उनको चलेगा। तो ऐसे सिस्टम, दो सिस्टम बनाए गए जिसमें आप इंफॉर्मेशन, आपकी इंफॉर्मेशन शेयर की जाएगी, लेकिन आपकी इंफॉर्मेशन शेयर करने के पहले आपका कंसेंट लिया जाएगा और कंसेंट लेने के बाद इंफॉर्मेशन शेयर की जाएगी। ओके, तो no doubt register person opting to share information जो शेयर करना चाहता है वो आर ई जी जीरो वन जो आ, आ, मैं जो जो अमेंडमेंट्स, नो डाउट ये इंफॉर्मेशन कंसेंट जो आपका लिया जाएगा और आप इनका इंफॉर्मेशन शेयर किया जाएगा, उससे रिलेटेड रूल 163 इशू हुआ जिसमें आर ई जी जीरो वन में आपका डेटा अपडेट किया जाएगा। Return G S T R three B for specific tax period वो भी डेटा शेयर किया जाएगा। आपके invoice debit note credit note from G S T R one में जो आपने अपडेट किए वो भी डेटा शेयर किया जाएगा। Consent process, requesting system, system मतलब ये दो, ओके, अमाउंट एग्रीगेटर और दूसरा public tech platform for friction, okay, frictionless credit. तो ये जो सिस्टम बनाया गया, ओके, ये दो सिस्टम पर आपकी इंफॉर्मेशन शेयर की जाएगी। तो requesting system must obtain register person consent for information sharing, consent details tax payer are communicated to common portal. REG, uh, GSTR1 consent of recipient of invoice, debit note, credit note is also required. Uh, consent of recipient from uh, consent from recipient of invoice also required, ये सिस्टम लेगा। Common portal communication, share the information with requesting system. Requesting system मतलब जो नीचे दिया गया है, upon receiving register person consent and details of tax period और recipient consent, ये दो सिस्टम पे वो इंफॉर्मेशन शेयर कर दी जाएगी। बस इतना सा है कि अमेंडमेंट क्या हुई है, तो अमेंडमेंट बस public tech platform for frictionless credit, ये उन्होंने और एक सिस्टम ऐड कर दिया है जो आरबीआई डेवलप किया, और ऊपर एनबीएफसी ये जो अकाउंट एग्रीगेटर है वो भी जो है ओके एनबीएफसी डेवलप कर रहा है एज पर आरबीआई पॉलिसी। चलिए, तो ये था रिगार्डिंग टू मिसलेनियस से रिलेटेड अमेंडमेंट। अब जो अमेंडमेंट आपको देखना है वो फॉरेन ट्रेड पॉलिसी में कुछ इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट्स हुई है। ओके, अगर आपका एफटीपी आपने देख लिया होगा या लास्ट टाइम नहीं किया होगा तो अभी अच्छे से कर लेना। और फॉरेन ट्रेड पॉलिसी में जो अमेंडमेंट्स हुई है वो अमेंडमेंट्स को ओके मैं अभी बता देता हूँ। देखिए, सेकेंड हैंड गुड्स पे अगर आप एफटीपी पढ़ते हो तो रिस्ट्रिक्शन है, और ये चार्ट बहुत अच्छा है। अगर आपको याद नहीं होगा तो मैं अभी आपको बता देता हूँ। ओके, सेकेंड हैंड गुड्स पे कैपिटल गुड्स स्पेशली कुछ रिस्ट्रिक्शन है, ओके, और अदर देन कैपिटल गुड्स पे भी कुछ केसेस में रिस्ट्रिक्शन है। ओके, और अमेंडमेंट कहाँ हुई है ये भी मैं बता देता हूँ। जैसे अगर हम सबसे पहले कैपिटल गुड्स की बात करें तो restricted for import and require authorization and fulfilment of specified condition. क्या है कि कहीं तो भी आईटी गुड्स का, सेकेंड हैंड गुड्स का पोल्यूशन इंडिया में ना हो जाए, क्योंकि फॉरेन कंट्री तो सेकेंड हैंड गुड्स को फेंकना चाहती है पर उनको जगह नहीं मिल रही तो इंडिया में ना कर दे, सस्ते में मिल रहा है इसलिए इसलिए हमारे फॉरेन ट्रेड पॉलिसी में बाहर के कंट्री से अगर कोई भी इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट्स, आईटी प्रोडक्ट्स आते हैं तो उसके ऊपर बहुत सारे रिस्ट्रिक्शंस लगाए गए हैं।
तो कुछ गुड्स पे रिस्ट्रिक्शंस लगे हैं और अगर आपको इंपोर्ट करना है तो उसके लिए स्पेशल ऑथराइजेशन यानी आपको परमिशन लेना पड़ता है और सारी कंडीशंस फुलफिल करनी पड़ती है। जैसे अगर हम बात करें तो ए एसी, सेकेंड हैंड एसी आप डायरेक्ट इंपोर्ट नहीं कर सकते, उसके लिए परमिशन चाहिए। डीजी सेट नहीं कर सकते, डेस्कटॉप कंप्यूटर नहीं कर सकते, refurbish, recondition spares of refurbish part of personal computer, laptop वगैरह इसके, या पर्सनल कंप्यूटर या लैपटॉप, सेकेंड हैंड लैपटॉप आप बल्क में नहीं, आप ठीक है बैगेज में ला रहे हो बात अलग है, लेकिन रिफर्बिश हुआ, reconditioning spare, personal computer, laptop वगैरह हुए तो आप ओके बल्क में तो बिल्कुल इंपोर्ट नहीं कर सकते विदाउट ऑथराइजेशन। और कुछ notified electronic items and IT goods ऐसे कि वो आप इंपोर्ट नहीं कर सकते। यहाँ तक तो पहले भी था और अभी भी है, लेकिन मैं आपको ये बता दूं कि अब उन्होंने ऐड किया है use IT asset like laptop, desktop, monitor, printer imported from SEZ to DTA। अभी क्या था कि मैं जैसे एक छोटा सा सिचुएशन आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। पुणे में एक सेकेंड हैंड गुड्स का लैपटॉप का एक एडवर्टाइजमेंट बहुत बड़ा था कि आपको लैपटॉप सस्ते मिल जाएगा, रिफर्बिश है। और क्या होता था कि बहुत सारे ईओ यूनिट, एसईजेड यूनिट्स जो थे यहाँ से सस्ते में खरीदे जाते थे, क्योंकि इनको तो बेनिफिट वाले लैपटॉप थे, इनके पास तो कंसेशन वाले लैपटॉप थे और इनसे डोमेस्टिक मार्केट वाले खरीदते थे और सस्ते में बेचते थे। अब उस पर भी रिस्ट्रिक्शन आ गया है, स्पेशली एसईजेड, ईओयू नहीं, एसईजेड पे रिस्ट्रिक्शन आ गया है कि स्पेशल इकोनॉमिक जोन जो बड़े बड़े IT जोन्स बने हैं, ओके, ये कोई भी लैपटॉप, डेस्कटॉप, मॉनिटर, प्रिंटर ये डोमेस्टिक एरिया में, डीटीए मतलब डोमेस्टिक एरिया में क्लियर नहीं कर सकते विदाउट परमिशन। अगर डोमेस्टिक एरिया में क्लियर करना है तो उसके लिए भी परमिशन चाहिए, नीचे मैंने यहाँ दिया हुआ है, उसके लिए भी स्पेसिफाइड कंडीशंस उनको फुलफिल करना पड़ेगा, स्पेसिफाइड कंडीशंस उनको फुलफिल करना पड़ेगा बस। तो अमेंडमेंट क्या है, ये ऐड किया है जो दो मार्क के लिए आ सकता है। ओके, तो ये अच्छे से आपने पढ़ के जाना है जो दो मार्क के लिए आ सकता है कि स्पेसिफाइड मतलब SEZ to DTA clearance होगा, laptop, desktop, monitor, printer imported from SEZ to DTA होगा। तो ये जो है यहाँ पे आ, यस हाँ, तो ये जो है अब ये अलाउड नहीं किया है। नाउ बाकी तो वही पॉलिसी है, फ्री इंपोर्ट, रिफर्बिश। अगर हम बाकी बात करें तो refurbish, reconditioning spares of capital goods for which chartered engineer certificate existence of 80% residual life. ये गुड्स छोड़ के बाकी कोई भी रिफर्बिश या रिकंडीशनिंग गुड्स हो गए जिसकी 80% से ज़्यादा लाइफ बाकी है, जिसके लिए चार्टर्ड इंजीनियर का सर्टिफिकेट होना जरूरी है, वो अलाउड है। All other second hand capital goods other than those listed above, हाँ यानी ये छोड़ के और ये छोड़ के बाकी आप जो है अदर सेकंड कैपिटल गुड्स ला सकते हो, सेकंड हैंड कैपिटल गुड्स ला सकते हो। उसके लिए आपको 80% का भी प्रूव करने की जरूरत नहीं है और इसके लिए परमिशन लेने की भी जरूरत नहीं है। चलिए, अदर देन कैपिटल गुड्स हो गए तो imported for purpose of repair, refurbishing, reconditioning, reengineering, freely importable subject to some condition, और remaining goods restricted for import and can be imported only against import authorisation. तो ये था रिगार्डिंग टू यहाँ पे इंपोर्ट पॉलिसी।
जो हमने यहाँ पे देखी, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट अगर हम बात करें तो आता है एक, एक छोटी सी अमेंडमेंट यहाँ पे, merchant trading carry out within the one specific foreign country permitted, old provision and new provision. पहले कैसा था कि uh, आपको फॉरेन के फॉरेन में बिजनेस करना है, फॉरेन के फॉरेन में बिजनेस करना है, मतलब आपको चाइना से माल ताइवान भेजना है, चाइना से यूएस भेजना है, ओके। और कोई यहाँ पे जब आप चाइना से वो यहाँ पे माल भेज रहा है, जस्ट मिनट बेटा, जस्ट मिनट, सॉरी बेटा, तो हम बात कर रहे थे कि अगर आप चाइना से यूएस माल भेज रहे हो तो, और वो ट्रेडिंग करने वाला है, यानी मर्चेंटिंग ट्रेड इंडिया से हो रहा है लेकिन foreign country to foreign country हो रहा है, तो वो केस में आपको ये मर्चेंटिंग ट्रेड करना पड़ता था as per RBI guideline, okay. तो उसमें क्या एक छोटी सी अमेंडमेंट आई वो भी हम देखते हैं। मर्चेंटिंग ट्रेड ओल्ड प्रोविजन क्या थी और उसमें क्या ऐड हुआ। Merchanting trade of shipment of goods from one foreign country to another foreign country, underline one foreign country to another foreign country, uh, touching Indian without touching Indian port, involving Indian intermediary, यानी क्यों ना आप ये डायरेक्ट कर रहे हो या इंडियन इंटरमीडिएरी के थ्रू कर रहे हो, was allowed subject to RBI guideline except the goods in the okay site CITES और स्कॉमेट। ये 15 अगर आपके नोट्स में होगा तो वो काट कर देना, नहीं होगा तो इट्स ओके। CITES और स्कॉमेट लिस्ट। तो अब ये वर्ड्स के डिटेल में मत जाना क्योंकि वो याद याद भी नहीं होगे और करना भी मत। जैसे साइट्स का अगर हम मैं डिटेल बताऊँ तो उसका होता है convention of international trade in endangered species of wild faunas and flora. तो ऐसे सिचुएशन में जहाँ तक देखा जाए तो इनके गुड्स छोड़ के बाकी सभी गुड्स फॉरेन के फॉरेन में आप ट्रेड कर सकते हो एज पर आरबीआई गाइडलाइन। इसमें एडिशन क्या हुआ, merchanting trade carried out within one specific foreign country is also permitted subject to RBI guideline. हाँ, तो अब आप एक फॉरेन कंट्री से दूसरे फॉरेन कंट्री में नहीं दे रहे हो, अभी क्या कर रहे हो, सेम कंट्री में, यूएस के एक सिटी से दूसरे सिटी में ट्रेडिंग कर रहे हो, इंडिया के तो मतलब एक सिटी से खरीद रहे हो और दूसरे सिटी में बेच रहे हो, चाइना के एक सिटी से खरीद रहे हो दूसरे सिटी में बेच रहे हो, सेम कंट्री में भी अब अलाउ कर लिया है लेकिन as per RBI guideline. Okay, exception वही है, साइट्स के और कॉमेंट्स के गुड्स छोड़ के बाकी सारे गुड्स में आप ट्रेडिंग कर सकते हो। उसके बाद में अगर हम बात करें तो यस, ये एक इंपॉर्टेंट है, इसके ऊपर क्वेश्चन आ सकता है। Import of item, items under advance authorization EOU SEZ enable without compliance of mandatory quality control order, जो QCO हम कहते हैं। कैसे इंडिया में जब भी आप कोई गुड्स लाते हो तो वो इंडियन स्टैंडर्ड के हिसाब से होना चाहिए, जिसका स्पेशल क्वालिटी चेक आपने फुलफिल करना चाहिए, उससे रिलेटेड सारे डॉक्यूमेंट्स आपने सबमिट करने चाहिए, जिसको कहा जाता है quality control orders. Are regulatory mandates issued by Indian government to ensure the products meet specific quality standards. These are typically issued by Bureau of Indian Standard, यानी ये BIS इशू करता है अंडर द BIS act, जो आपका प्रोडक्ट क्वालिटेटिव है और इंडिया में कोई खराब माल इंडिया में नहीं आ रहा है। Both domestic manufacturer as importer must ensure the compliance with the QCO, मतलब इंडिया के सारी मैन्युफैक्चरर और सारे इंपोर्टर्स को ये QCO का स्टैंडर्ड मेंटेन करना पड़ता है, okay, as per BIS. However, अब देखो अमेंडमेंट क्या हुई है। However, import of inputs under advance authorization EOU SEZ without compliance to mandatory QCO shall be subject to following, shall be allowed, shall be allowed subject to following condition. अब देखो आ, वैसे तो इंडिया के सारे इंपोर्टर्स को और मैन्युफैक्चरर को QCO order लेना पड़ता है under the from the Bureau of Indian Standards, okay. तो <clears throat> लेकिन अब बिना QCO quality test, okay, बिना QCO जिसके पास एडवांस ऑथराइजेशन है या जो EOU है या जो SEZ है, ये इंपोर्ट कर सकते हैं सब्जेक्ट टू सम कंडीशंस, और वो कंडीशंस उन्होंने दी है। देखो क्या, import under advance authorization EOU SEZ without QCO compliance must be adhere to following conditions. One, for advance authorization pre import conditions. अगर आपके पास एडवांस ऑथराइजेशन है, आपने FTP पढ़ा है और आपके पास लाइसेंस है इंपोर्ट के to be use in export goods. Advance authorization क्या होता है कि आपके पास ऑलरेडी एक्सपोर्ट ऑर्डर है और वो एक्सपोर्ट ऑर्डर के लिए आपने जो है कुछ रॉ मटेरियल इंपोर्ट किया है विदाउट ड्यूटी, या परमिशन ले रहे हो कि भाई विदाउट ड्यूटी मुझे इतना रॉ मटेरियल, इतना इनपुट्स लाने दो जो मैं एक्सपोर्ट में यूज करूंगा, उसको कहते हैं कि आपके पास एडवांस ऑथराइजेशन की परमिशन है। तो इसमें प्री इंपोर्ट कंडीशन ये होनी, आ, आ, अब विदाउट क्वालिटी कंट्रोल वो आ सकता है, बिना QCO के आ सकता है, आपको कुछ कंडीशंस फुलफिल करनी पड़ेगी। पहला, input must be pre-imported and used in manufacturing the export product and exported under the same authorization. मतलब क्या, यहाँ पे इनपुट्स जो आप ला रहे हो ओके, वो प्री इंपोर्टेड होना चाहिए। मतलब आपके एक्सपोर्ट आप जो यूज करने वाला मैन्युफैक्चरिंग फॉर एक्सपोर्ट प्रोडक्ट, तो मैन्युफैक्चरिंग फॉर एक्सपोर्ट ऑर्डर के लिए वो ऑलरेडी आपने इंपोर्ट कर लेना चाहिए, वो आपकी प्री इंपोर्ट ऑर्डर चाहिए। यानी ओके आप जो है गुड्स लाने के बाद उसका परमिशन नहीं ले सकते हो, आपके पास प्री इंपोर्ट परमिशन उसकी होनी चाहिए और वो आपने एक्सपोर्ट के मैन्युफैक्चरिंग में ही यूज करना चाहिए। दूसरा, unutilized import can not be transfer to DTA and must be destroyed और री एक्सपोर्टेड। अब ये जो गुड्स विदाउट क्वालिटी टेस्ट लाए वो इंडिया में तो क्लियर नहीं होनी चाहिए भाई, ओके क्या मालूम उसकी क्या क्वालिटी होगी, तो आप उसको डोमेस्टिक एरिया में यानी डीटीए मतलब डोमेस्टिक एरिया में ट्रांसफर नहीं कर सकते, उसको डिस्ट्रॉय ही करना पड़ेगा। And in addition to such, destroy तो करना ही पड़ेगा, वेरी इंपॉर्टेंट, डिस्ट्रॉय तो करना ही पड़ेगा, साथ साथ में उसका ड्यूटी और इंटरेस्ट, अगर कोई अनयूटिलाइज गुड्स रहा तो उसका ड्यूटी, इंटरेस्ट और कोई कंपोजिशन फीस होगी तो वो भी देना पड़ेगा। Endorsement, exemption must be specifically endorsed in advance authorization upon request. मतलब जब आप एडवांस ऑथराइजेशन की रिक्वेस्ट करते हो उसी वक्त उसके ऊपर एंडोर्स कर लो कि भाई आपको एग्जम्पशन चाहिए फ्रॉम QCO, okay, वहीं आपके परमिशन पे ही एंडोर्समेंट होना चाहिए। Physical export only, exemption apply only to physical export not deem export. ये ख्याल रखा जाए कि आ, एक दो होते हैं एक्सपोर्ट, एक फिजिकल मतलब आप एक्चुअली इंडिया के बाहर एक्सपोर्ट कर रहे हो, डीम एक्सपोर्ट मतलब आप SEZ वगैरह को सप्लाई कर रहे हो। तो आपका एक्चुअल फिजिकल एक्सपोर्ट होगा तो तभी आपको बेनिफिट दिया जाएगा, अगर आप कोई SEZ वगैरह को सप्लाई कर रहे हो तो आपको ये बेनिफिट नहीं दिया जाएगा।
और ये सिर्फ जिसके पास एडवांस ऑथराइजेशन स्कीम है उनको ही अलाउड है। अगर आपके पास duty free import authorisation scheme होगी, अगर आपने एफटीपी पढ़ा होगा तो दूसरा डीएफआईआई स्कीम है, duty free import authorisation scheme होगी, तो वहां आपको ये बेनिफिट नहीं मिलेगा और आपको क्यूसीओ लेना पड़ेगा। दूसरी बात, ईओयू की अगर हम बात करें तो इनको भी एग्जम्पशन मिलेगा। EO are exempt from mandatory QCO for imported inputs required for export production. No doubt imported input का QCO नहीं लेना पड़ेगा एक्सपोर्ट प्रोडक्शन के लिए। रिस्ट्रिक्शन, वो भी डोमेस्टिक क्लियरेंस नहीं करेगा और goods manufacture of the inputs, और उसको अंडरटेकिंग देनी पड़ेगी। EO must submit undertaking to custom at time of importation, and जब इंपोर्ट कर रहा है तभी अंडरटेकिंग देनी पड़ेगी, and copy of undertaking must be submitted to development commissioner. Physical export exemption is applicable only for physical export and not deemed export, यानी ईओ को भी खुद ही एक्सपोर्ट करना पड़ेगा, वो वो इनपुट को मैन्युफैक्चरिंग में यूज करके खुद ही उसको एक्सपोर्ट करना पड़ेगा। एसईजेड की अगर हम बात करें तो एसईजेड को भी सेम कंडीशन लाया गया, क्योंकि इनको भी एग्जम्पशन दिया गया। रिस्ट्रिक्शन वही है कि डीटीए क्लियरेंस अलाउड नहीं है, मतलब डिस्ट्रक्शन के अलावा दूसरा ऑप्शन नहीं है। इनको भी अंडरटेकिंग्स देनी पड़ेगी at the time of importation, और वो भी खुद फिजिकल एक्सपोर्ट में वो इनपुट यूज कर रहे होगे तो ही ये बेनिफिट मिलेगा। चलिए, तो ये थोड़ा पढ़ के जरा पॉइंट वाइज मैनर में मैंने आपको दिया है। Amendments in ineligible supplies items categories under road tape, एक स्कीम है जो आपने जरूर देख लेना, पढ़ लेना, रोड टेप स्कीम, जिसमें कुछ इनएलिजिबल सप्लाईज है, आइटम्स है, मतलब जिसको रोड टेप नहीं मिलेगी उसमें अमेंडमेंट हो गई। ओके, इनएलिजिबल में अमेंडमेंट्स होगी, मतलब अब रोड टेप के बेनिफिट उसमें मिलेंगे। तो एक लिस्ट जो मैंने रेगुलर बुक में दी थी उसमें से कुछ आइटम्स उन्होंने ओमिट कर दिए गए, जैसे प्रोडक्ट्स मैन्युफैक्चर इन ईएसटीपी और बीटीपी को नहीं मिलता था, अब मिलेगा। उसके बाद में product manufacture exported to in discharge of EO against A DFI special A issued under the duty exemption scheme and etcetera. तो ये आपने एक बार देख लेना। हाँ, लेकिन मुझे ऐसा लगता है क्यूसीओ पे एक आधा दो मार्क का क्वेश्चन वो आपको पूछ सकते हैं। सो, चलिए दोस्तों, तो बस इतने कुछ थोड़े से अमेंडमेंट्स हुए। अमेंडमेंट्स मतलब हमारे स्टैट्यूटरी अपडेट्स में एडिशनल दी है। अगर आप मई एग्जाम के स्टैट्यूटरी अपडेट्स देखते हो और अभी नवंबर इंस्टीट्यूट के साइट पे देखते हो तो बाकी सारी अमेंडमेंट्स वही है जो मई के लिए थी, जिसके लिए मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दी है। आपको रिवाइज करना है तो आप एक बार फास्ट में रिवाइज कर सकते हो। तो वो तो स्टैट्यूटरी अपडेट्स मैंने दिए, साथ साथ में उसके नोट्स भी दिए है, और ये जो एडिशनल स्टैट्यूटरी अपडेट्स में दिया ये मैंने यहाँ पे ले लिया है। तो इतना आपको एडिशनल देख लेना है, बात खत्म। तो बस इतना ही कहना चाहूँगा और फिर से कहना चाहूँगा कि आपका इस बार लक है, कोई ज़्यादा अमेंडमेंट्स नहीं है क्योंकि इलेक्शन की वजह से अमेंडमेंट्स ज़्यादा नहीं आई हैं। ठीक है, तो चलिए दोस्तों, आ, बस मैं इतना ही कहना चाहूँगा कि आप अच्छे से पढ़ो इस बार, <clears throat> कोई कोई ऐसा वीक एरिया मत छोड़ो, कोई चांस मत छोड़ो।
और जितना निगेटिव मेंटालिटी को आप अवॉइड कर सकते हो उतना निगेटिव चीज़ों को अवॉइड करो, ठीक है। और एक बात जरूर सुनना कि आप फेल नहीं हुए, प्रोसेस में कुछ कमियां रहेगी तो ठीक है, वो प्रोसेस की कमियां हम पूरी करेंगे। हाँ, अब आपके सवाल हो गए रिगार्डिंग टू मेरा मिशन संभव कब आएगा, रिवीजन कैसे करना है, तो इसके बारे में मैं दो तीन दिन में एक वीडियो डालूंगा। Stay tune with my YouTube channel think GST think Vishal sir, as well as Insta C A underscore Vishal underscore Bhattad, जिसमें मेरी अनाउंसमेंट आएगी कि आपने आने वाले टाइम में कैसे पढ़ना चाहिए। और एक मेरा जो एक fast track revision type mission संभव होता है जो टोटली फ्री होता है यूट्यूब पे, जिसमें आपका बहुत अच्छे से क्वेश्चनर और रिवीजन भी हो जाता है, चार्ट बेस्ड रिवीजन। तो वो नवंबर के लिए, क्योंकि आप सबको पता है अमेंडमेंट्स तो बहुत कम है, तो ओके वो रिवीजन किस तरह से लिया जाएगा तो वो वीडियो में बताया जाएगा। तो stay tune with that video. तो चलिए दोस्तों यहाँ रुकते हैं। Thank you so much.